शुरुआत करते हैं रिकैप से। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 26 July. 55 साल बाद भारत डेविस कप में भाग लेने के लिए किस देश जाने वाला है? उत्तर है Pakistan. Care for you app किससे संबंधित है? उत्तर है वृद्धजन। भारत में पहली बार ड्रैगन ट्री स्पीशीज किस राज्य में मिली है? उत्तर है असम। हाल ही में एक रिपोर्ट ने शोध एवं विकास पर 2022 तक जीडीपी का कितना फीसद खर्च करने की सिफारिश की है? उत्तर है दो प्रतिशत। काकीनाडा होप आइलैंड का विकास किस राज्य में हुआ है? उत्तर है Andhra Pradesh. Water taxi service की शुरुआत कहाँ हुई है? उत्तर है गोवा। हाल ही में रिजर्व बैंक के किस डिप्टी गवर्नर को मौद्रिक नीति समिति का नेतृत्व सौंपा गया है? उत्तर है बी पी कानूनगो। हाल ही में किस रेलवे ने पहली प्रिंटिंग प्रेस हेरिटेज गैलरी का शुभारंभ किया है? उत्तर है पश्चिमी रेलवे। फीफा रैंकिंग में भारत को कौन सी रैंक मिली है? उत्तर है 103। बात करते हैं कल के अभ्यास प्रश्न की। कल हमने आपसे पूछा था कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन हैं? ऑप्शंस हैं H D Kumaraswamy, B S Yediyurappa, Siddaramaiah या जगमोहन रेड्डी। बी एस येदियुरप्पा ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। यह चौथा मौका है जब येदियुरप्पा ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। मुख्यमंत्री येदियुरप्पा को सोमवार को कर्नाटक विधानसभा में शक्ति परीक्षण में बहुमत साबित करना है। हाल ही में कांग्रेस जेडीएस सरकार के गिर जाने के बाद भाजपा के येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। अगर विकल्प की बात करें तो एच डी कुमार स्वामी इससे पहले कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे, जो करीब चौदह महीने तक इस पद पर बने रहे। सिद्धारमैया भी कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। जगमोहन रेड्डी हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। इस तरह कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री option B B S Yediyurappa. बात करते हैं आज के पहले सवाल की। ब्लूमबर्ग के न्यू इकोनॉमी फोरम सर्वे के मुताबिक कब तक भारत और चीन विश्व के तकनीकी नवाचार केंद्र के रूप में अमेरिका से आगे निकल जाएंगे? ऑप्शंस है 2030, 2035, 2040 या 2050। ब्लूमबर्ग के न्यू इकोनॉमी फोरम सर्वे के मुताबिक 2035 तक भारत और चीन विश्व के तकनीकी नवाचार केंद्र के रूप में अमेरिका से आगे निकल जाएंगे। सर्वे में भाग लेने वाले उनतालीस फीसदी लोगों का मानना है कि चीन की राजधानी बीजिंग वर्ष 2035 तक तकनीक के मामले में सबसे शीर्ष पर होगी।
आधे से ज्यादा लोगों का मानना है कि भारत और चीन भविष्य में ऑटोमोबाइल बाजार में अपना वर्चस्व कायम करेंगे। आपको बता दें कि यह एक ऑनलाइन सर्वे है जिसे ब्लूमबर्ग नामक कंपनी द्वारा आयोजित किया गया था। ब्लूमबर्ग द्वारा यह सर्वेक्षण 20 बाजारों के 2000 व्यावसायिक पेशेवरों के बीच किया गया। इस सर्वे में उन लोगों को शामिल किया गया था जिनकी आयु 30 से पैंसठ सालों के बीच है और जो पूर्णकालिक रोजगार से जुड़े हुए हैं। तो पहले सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन बी 2035। दूसरा सवाल, हाल ही में किस देश ने पानी के अंदर मिलिट्री वाहनों का म्यूजियम बनाया है? ऑप्शंस हैं जॉर्डन, इजराइल, सऊदी अरब या मलेशिया। हाल ही में जॉर्डन ने पानी के अंदर मिलिट्री वाहनों का म्यूजियम बनाया है। यह जॉर्डन का इस तरह का पहला म्यूजियम है। लाल सागर के तट पर इसका निर्माण किया गया है। यह जल सतह से लगभग 28 मीटर नीचे बनाया गया है। ऐसा माना जा रहा है कि 19 ऐसे मिलिट्री वाहन या सबमरीनों को इसमें शामिल किया जाएगा जिसे अब उपयोग में नहीं लाया जाता है। जॉर्डन की बात करें तो इसकी राजधानी अम्मान है। जॉर्डन की सीमा सीरिया, इराक, सऊदी अरब, इजराइल और वेस्ट बैंक के फिलिस्तीनी क्षेत्र से लगती है, जबकि जॉर्डन के दक्षिणी छोर पर अकाबा की खाड़ी है जो कि समुद्र से जुड़ती है। तो दूसरे सवाल का सही उत्तर है option A Jordan. Question number three, केंद्र सरकार के अनुसार किस राज्य ने छतों पर सोलर पैनल लगाने में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शंस है राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार या गुजरात। केंद्र सरकार के आंकड़ों के मुताबिक छतों पर सोलर पैनल लगाने में गुजरात शीर्ष स्थान पर रहा है। इसके बाद महाराष्ट्र और तमिलनाडु का स्थान है। सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन के क्षेत्र में गुजरात की कुल रूफटॉप सौर क्षमता दो सौ इकसठ दशमलव नौ सात मेगावाट है, जबकि भारत में यह क्षमता सत्रह सौ दशमलव पाँच चार मेगावाट है। भारत सरकार ने grid connectivity rooftop solar programme के तहत वित्तीय वर्ष 2018-19 के लिए चार सौ छियालीस दशमलव सात सात करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है। भारत सरकार ने साल 2022 तक देश में चालीस हजार मेगावाट की आरटीएस यानी रूफटॉप सोलर परियोजनाओं की स्थापना का लक्ष्य रखा है, जिसमें घरों की छत पर आरटीएस की स्थापना भी शामिल है। एक अनुमान के मुताबिक घरों की छतों पर स्थापित सौर पैनलों के माध्यम से प्रतिवर्ष 1.5 मिलियन यूनिट प्रति मेगावाट पावर का उत्पादन किया जा सकता है। इस तरह क्वेश्चन नंबर थ्री का सही उत्तर है option D Gujarat. Question number fourth, हाल ही में भारत सरकार ने किसके लिए नेशनल परमिट स्कीम को मंजूरी दी है? ऑप्शंस हैं निजी वाहन, माल ढुलाई वाले वाहन, बस परिवहन या इनमें से कोई नहीं। हाल ही में भारत सरकार ने बस परिवहन के लिए नेशनल परमिट स्कीम को मंजूरी दी है। परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने मुंबई में आयोजित India international bus and car show Pravas 2019 में भाग लेते हुए कहा कि सरकार ने अंतर्राज्यीय यात्रा के लिए बस ऑपरेटरों के लिए राष्ट्रीय परमिट योजना को मंजूरी दे दी है। इस कदम से राज्य के राजस्व में तीन से चार फीसदी की वृद्धि होने की संभावना है। इसके अलावा परिवहन मंत्री ने कहा कि सरकार गन्ने से उत्पन्न होने वाले इथेनॉल जैसे वैकल्पिक ईंधन पर काम कर रही है, जो कॉस्ट इफेक्टिव और पॉल्यूशन फ्री होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सही उत्तर है ऑप्शन सी, बस परिवहन। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हाल ही में ईरान ने एक मध्यम रेंज की मिसाइल का परीक्षण किया है, इसका नाम क्या है? ऑप्शंस है शहाब तीन, शाहीन तीन, फतेह 110 या बाबर। हाल ही में ईरान ने एक मध्यम रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। इस मिसाइल का नाम है शहाब तीन। शहाब तीन एक तरल ईंधन वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है जो परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। यह मिसाइल वेरिएंट के आधार पर 1150 से 2000 किलोमीटर या 1242 मील तक दूरी तय कर सकती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही उत्तर है ऑप्शन ए, शहाब तीन। क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस है 27 July, 28 July, 29 July या 30 July. 28 July को दुनिया भर में विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। इस साल की थीम है इन्वेस्ट इन एलिमिनेटिंग हेपेटाइटिस। विश्व हेपेटाइटिस दिवस 2019 के लिए मेजबान देश पाकिस्तान है। 27 से 28 July 2019 को पाकिस्तान के इस्लामाबाद में वैश्विक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। नोबेल प्राइज विजेता वैज्ञानिक डॉक्टर ब्रूस ब्लूमबर्ग ने हेपेटाइटिस बी वायरस यानी एचबीवी की खोज की थी। 28 July को इनके जन्म दिवस को विश्व हेपेटाइटिस दिवस के रूप में मनाया जाता है। हेपेटाइटिस मुख्यतः पांच तरह का होता है, hepatitis A, B, C, D और ई। वायरल हेपेटाइटिस बी और सी से हर साल दुनिया भर के लगभग 325 मिलियन लोग प्रभावित होते हैं, जिनमें से 1.4 मिलियन लोगों की मृत्यु हो जाती है। यह तपेदिक के बाद दूसरा प्रमुख जानलेवा संक्रामक रोग है और एचआईवी की तुलना में 9 गुना अधिक लोग हेपेटाइटिस से संक्रमित हैं। हेपेटाइटिस की रोकथाम और उपचार किया जा सकता है और हेपेटाइटिस सी का इलाज भी संभव है। हेपेटाइटिस से पीड़ित लगभग 80% से अधिक लोगों को रोकथाम, परीक्षण और उपचार सेवाएं नहीं मिल पाती हैं। आइए आपको एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी बता देते हैं। आज भारत के पूर्व राष्ट्रपति और वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पुण्यतिथि है। डॉक्टर कलाम को मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता था। आज यानी 27 July. सवाल में विश्व हेपेटाइटिस दिवस पूछा गया है, जिसका सही उत्तर है option B 28 July. Question number seventh, Malabar river festival किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं केरल, उत्तराखंड, गोवा या तमिलनाडु।
मालाबार रिवर फेस्टिवल का सातवां संस्करण केरल के कोझिकोड जिले के पुलिक्कयम में शुरू हो गया है। इसकी शुरुआत एडवेंचर स्पोर्ट्स प्रमोशन सोसाइटी के फ्लैगशिप इवेंट के साथ हुई। एमआरएफ में Malabar international white water kayaking championship की विशेषता है, जो Kerala adventure tourism promotion society की प्रमुख फ्लैगशिप इवेंट में से एक है। KATPS ने कुछ ही समय में विश्व कायाकिंग सर्किट में मान्यता हासिल कर ली है। एमआरएफ को अंतर्राष्ट्रीय कैनो फेडरेशन के कार्यक्रम कैलेंडर में दिखाया जा रहा है और क्याक सेशन नामक एक पत्रिका ने इसे एशिया के शीर्ष पांच कायाकिंग स्थलों में से एक के रूप में नामित किया है। 10 लाख की पुरस्कार राशि के साथ यह दुनिया में केकर के बीच सबसे अधिक लोकप्रिय है। एमआरएफ में प्रतियोगिताओं को तीन श्रेणियों में आयोजित किया जाता है: स्लेलम, बोटर क्रॉस और down river race. Overall champions को पुरुष और महिला वर्ग में क्रमशः रैपिड राजा और रैपिड रानी का खिताब दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन का सही उत्तर है option A Kerala. Question number eight, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को लागू करने में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? ऑप्शंस हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के कार्यान्वयन के मामले में यूपी देश में शीर्ष पायदान पर है। 31 मार्च 2019 तक उत्तर प्रदेश द्वारा 1.95 करोड़ लोगों को इस योजना के तहत बीमा कवर दिया गया है। केंद्र सरकार की इस महत्वाकांक्षी योजना को जनवरी 2018 में इस राज्य में लागू किया गया था, जिसके तहत 18 से 70 आयु वर्ग के लोगों को सालाना 12 रुपए के मामूली प्रीमियम का भुगतान करके 2 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर मिलता है। इसके अलावा केंद्र सरकार की एक और प्रमुख योजना प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के कार्यान्वयन में उत्तर प्रदेश देश में दूसरे स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर है option B Uttar Pradesh. Question number nine, सहमति क्या है? ऑप्शंस हैं तलाक को खत्म करने की एक पहल, बैंक खातों को पेपरलेस बनाने के लिए एक पहल, रेलवे में सफाई से जुड़ा एक अभियान या आयकर जमा करने को बढ़ावा देने की एक पहल। नंदन नीलेकणी ने एक नए प्लेटफॉर्म सहमति का अनावरण किया है। इसके जरिए भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंक खाता संचालन को पेपरलेस बनाने की योजना बनाई है। नए एप्लीकेशन के साथ व्यक्ति और छोटे व्यवसाय अपने डिजिटल वित्तीय डेटा को सुरक्षित तरीके से तीसरे पक्ष के साथ साझा कर सकते हैं। इससे उन्हें इस बात पर अधिक नियंत्रण मिलेगा कि उनके डाटा का उपयोग कैसे किया जा रहा है। एप्लीकेशन सहमति एक खाता एग्रीगेटर मॉडल के रूप में पहले वित्तीय क्षेत्र में तैनात किया जाएगा, जबकि बाद में इसे दूरसंचार, स्वास्थ्य सेवा और अन्य क्षेत्रों में लागू किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सही उत्तर है ऑप्शन बी, बैंक खातों को पेपरलेस बनाने की एक पहल।
क्वेश्चन नंबर टेंथ, किस क्रिकेट एसोसिएशन को बीसीसीआई का एफिलिएशन मिला है? ऑप्शंस हैं Patna cricket association, Mohali cricket association, Chandigarh cricket association या जयपुर क्रिकेट एसोसिएशन। हाल ही में चंडीगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन को बीसीसीआई का एफिलिएशन मिला है। यह affiliation Chandigarh cricket association Punjab के यूटी क्रिकेट एसोसिएशन के साथ मर्जर के निर्णय के बाद मिला है। इस तरह क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही उत्तर है option C, Chandigarh cricket association. बात करते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की। 2020-2024 ओलंपिक की तैयारी के लिए गठित कमेटी के अध्यक्ष कौन हैं? ऑप्शंस हैं राज्यवर्धन सिंह राठौड़, किरण रिजिजू, स्मृति ईरानी या राजीव प्रताप रूडी। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए सवालों के साथ और इस सवाल के जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।